नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे channel PositiveReality में। उम्मीद करता हूँ जो भी कोई व्यक्ति ये वीडियो देख रहा है इस समय वो हेल्दी होगा, कुशल होगा, मंगल होगा। और फिर से वही अपील करना चाहूँगा कि प्लीज़ घर से बाहर तब तक मत निकलिए जब तक कि आपको ज़रूरत ना हो, और निकलते हैं तो प्रॉपर सैनिटाइजेशन के साथ निकलिए, अपने हैंड्स को सैनिटाइज करते रहिए, अनवांटेड टच से बचें, दो गज दूरी, मास्क है ज़रूरी। अब बात करते हैं आज के टॉपिक के ऊपर जो कि है whatsapp। whatsapp हर दूसरा व्यक्ति, बल्कि हर दूसरा भी नहीं, हर इंसान whatsapp यूज़ करता है, क्योंकि स्मार्टफोन्स तो वैसे ही हम सब यूज़ करते हैं और whatsapp एक कॉमन फ्री मैसेजिंग ऐप है जिसके थ्रू हम सब एक दूसरे से इजीली कम्युनिकेट कर पाते हैं। और वर्क फ्रॉम होम होने के साथ साथ whatsapp का यूज़ और बढ़ चुका है, because अब हम सब जो अपने टीम मेंबर्स हैं, ऑफिशियल लोग हैं, उनसे भी ज़्यादातर कम्युनिकेशन whatsapp पे ही करते हैं। whatsapp उठाना, मैसेज करना बहुत कन्वीनियंट लगता है टेक्स्ट मैसेज करने की बजाय। पर क्या आप जानते हैं कि आप अपनी डे टू डे लाइफ में whatsapp यूज़ करते हुए कुछ ऐसी गलत चीज़ें कर बैठते हैं जो कि नहीं करनी चाहिए? जी हाँ, मैंने भी ये चीज़ें हाल फिलहाल में ही नोटिस की, तो मैंने सोचा क्यों ना आप सबसे शेयर किया जाए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा, इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों से शेयर करा करो दोस्तों, ताकि ये हमारे channel की जो रीच है वो इंक्रीज़ हो चुके। तो आइए फटाफट से मैं आपको बताता हूँ कि कौन-कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो आपको whatsapp यूज़ करते हुए अवॉइड करनी चाहिए या जिनका हमें ध्यान रखना चाहिए। सबसे पहले तो हर किसी को अपना whatsapp एक्सेस करने मत दीजिए। जी हाँ, मेरा मतलब ये है जिन लोगों से हमारी आज की डेट में बातचीत नहीं होती है या जो लोग हमारे कांटेक्ट में नहीं है, उनका कांटेक्ट अपने मोबाइल से रेगुलर रिफ़्रेश करते जाइए, उन्हें डिलीट करते जाइए, ताकि अननेसेसरी लोग आपके whatsapp को एक्सेस ना कर सकें। जैसे हमारी लाइफ में लोगों का आना जाना लगा रहता है, वैसे ही रेगुलरली हमें अपने सेलफोन के कॉन्टैक्ट बुक में भी आना जाना करना चाहिए और न्यू लोगों को ऐड करना चाहिए, पुराने लोगों को डिलीट करना चाहिए, ताकि अननेसेसरी इन्फॉर्मेशन कोई आपकी एक्सेस ना कर पाए। दूसरी बात जो मैं आप लोगों से शेयर करना चाहूँगा वो ये, कभी भी whatsapp पे बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेशन रिवील ना करें, जैसे कि प्रोफाइल पिक। प्रोफाइल पिक में ज़्यादातर हम लोग नॉर्मली तो अपनी ही फ़ोटोग्राफ्स लगाते हैं, बट मोस्टली कई लोग अपने फैमिली मेम्बर्स को भी इंक्लूड करते हैं। अगर आप कोई कपल फ़ोटो लगाते हैं अपनी प्रोफाइल पिक पे या अपने बच्चे के साथ लगाते हैं, तो कोशिश कीजिए अपने फैमिली मेम्बर्स की प्राइवेसी को इंटैक्ट रखिए। इसके लिए whatsapp में एक प्राइवेसी सेटिंग होती है जहाँ पे तीन ऑप्शंस आपके पास अवेलेबल होते हैं कि आपके कॉन्टैक्ट्स को सबसे पहले एवरीवन यानी कि कोई भी देख सकता है, दूसरा, सिर्फ आपके कॉन्टैक्ट्स देख सकते हैं। और तीसरा, नो वन, यानी कि कोई भी आपके कॉन्टैक्ट्स को एक्सेस नहीं कर पाएगा। आपकी प्राइवेसी, आपकी personal information like profile pic, statuses नहीं देख पाएगा। हो सके तो कोशिश कीजिए जब भी आप अपना व्हाट्सएप अकाउंट एक्सेस कर रहे हैं या आपने अपना व्हाट्सएप अकाउंट जो क्रिएट किया वो आपके नाम के अंडर ही हो, वहाँ पे आप किसी और का नाम इंक्लूड ना करें, क्योंकि किसी और के नाम पर व्हाट्सएप यूज़ करना भी क्राइम हो सकता है, क्राइम है बल्कि, जो कि इम्पर्सनाइजेशन के अंदर आता है। साथ ही साथ व्हाट्सएप यूज़ करते हुए हमें unverified news, rumour, sensitive topics पे अनवेरीफाइड या अनवांटेड फॉरवर्ड्स फैलाना जो कि गलत इन्फॉर्मेशन को बढ़ावा दे, ये इस तरह के फॉरवर्ड मैसेजेस करने से भी बचना चाहिए, क्योंकि अनवेरीफाइड न्यूज़ फैलाना या फिर रूमर स्प्रेड करना जिससे समाज में अराजकता फैले या नेगेटिविटी फैले भी एक तरह का क्राइम है। लास्ट और सबसे इम्पोर्टेंट बात जो मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा वो ये है कि आप अपने डिवाइस में व्हाट्सएप पे जो आपको फाइल्स, मीडिया फाइल्स आती हैं उन्हें ऑटो डाउनलोड से ऑफ करके रखें। इससे आपको कुछ अमेजिंग बेनिफिट्स होने वाले हैं। सबसे पहले तो बहुत सारे ग्रुप्स में हम लोग एडेड होते हैं, वहाँ पे photographs, download media files, sound notifications भी हमारे पास आती हैं। तो अगर आप अपनी डाउनलोड नोटिफिकेशंस को ऑफ करके रखेंगे, एक तो आपका डेटा बचेगा, दूसरा आपके मोबाइल में स्पेस रहेगा, तीसरा अगर कोई अनवांटेड वायरस आपके मोबाइल में एंटर करने की कोशिश कर रहा होगा किसी अननोन सोर्स से तो वो बचेगा। और चौथी और सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है, जब हम खुद चीज़ों को डाउनलोड करने के लिए बैठेंगे तो हम सिर्फ वही चीज़ें डाउनलोड करेंगे जिनकी हमें रिक्वायरमेंट है और हम उन्हें यूज़ करेंगे और अपने मोबाइल से फ्लश आउट कर देंगे। हो सके तो प्लीज़ मेरी बताई हुई बातों पे थोड़ा सा ध्यान दीजिएगा, व्हाट्सएप को सेंसिबली यूज़ कीजिए ताकि आपकी प्राइवेसी, आपकी इंफॉर्मेशन इंटैक्ट रहे। इसी के साथ मैं आपसे अलविदा लेता हूँ, मिलूंगा फिर किसी नई वीडियो के साथ। जय हिंद।